एलो फ्रेंड्स गुड इवनिंग दिस इंजिनिर सरविंदर कुमार यूपियस से गुरुकुल सही होग हमारा मंजिल आपकी मैं आपका स्वागत है मैं यहाँ पे लाए हूँ लेटेस्ट अप्डेट 30 मार्च 2018 तक का जो की बिहार दरोगा कैंसिलेशन प्रोसेस से रिलेटे यहाँ पे देखिए यह है अक्नॉलिजमेंट स्लिप मिला है अक्नॉलिजमेंट स्लिप इतना है टिकट नमर यह है आपका नेचर अफ केस जो है सिविल रिट दायर किया गया है फालिंग डेट 30 मार्च 2018 पेटिशनर नेम जो है जितंदर कुमार के नाम से यह फाइल हुआ ह और आगे मैं बता देता हूं यहाँ पे रेस्पॉंडेंट नेम जो है रेस्पॉंड करेगा जो गौवर्मेंट के तरफ से सरकार की तरफ से वह है दे स्टेट ऑफ बिहार एंड और इस उसके बाद जो है पिटिशनर एडवोकेट नेम जो है साकेत तिवारीज जी एडवो इसको मैं पूरा एक एक करके बताना चाहूंगा देखिएगा जो सरकार की तरफ से रेस्पॉंडेंट होंगे यह पटना हाइडवोकेट जनरल और उसके बाद यह बीपी एससी के संजे पांडे जी जो एडवोकेट है यह रेस्पॉंड करेंगे गौवर्मेंट की तरफ से अब इसमें लिखा क्या देखिए यहां पर में ली यह एक सगेंड यह में चीज़ दिखाता हूँ आपको यह भी देखिए प्लीज टेक नोटिस दाट दाट दे एवर मेंशन एप्लिकेशन इस गोईंग टो भी फाइल अ कोपी ऑफ विच इस बिंग सर्वड अपन यू फ इक नोटिस और उसके इसाब से क्या रिफरेंस डेट होगा क्या नोटिफिकेशन आप देंगे और कभ इस पर सुनवाई होगे उसके बारे में उनसे रिपोर्ट लिया जाएगा और वो देंगे एक दो दिन में तो यहां पर देखिए का यहां पर जो रिसीब किया है उसके लीफिकेशन लिफ्वार जी अपियर होंगे स्टेट के गवर्मेंट के जगह पर यह सारे सुनवाई को देखेंगे कि वहां पर क्या आपना रिस्पॉन्डेंट पर जो जवाब होगा कोव को कोट में यह देंगे और उसके साही साथ में संजया पांडे जी वीह देंगे औ उखार है 30 30 माच 2018 को यह रिसीव कर लिया गया है और यह सेक्षिन ओफिस सेक्षिनिक पर रिसीविंग इंचाँ एक सब्सक्यूंद मैं इसको थोड़ा से फिर से बताता हूं एक मिनट जूम करता हूं थोड़ा से यह देखें यहां पर लिखा हुआ है सेक्षिन ओफिसर रेस किया गया है और यहां पर देखिए जो पांडे जी के द्वारा यहां पर देखिए रेसीव टू कॉपीज बीडी सिंग ने रिसीव किया है according to Mr. Sanjay पांडे advocate for BPSSC room number 3N4 इनके बीपी पांडे जो है इस और इसंजे पांडे के according दो कोपी रिसीव किया गया है इन्होंने यह confirmations दिया है बीडी सिंग जी तो इस परकार से यह read दायर हो गया friends high court में अब देखना है कि यह सुनवाई का date कब देते हैं और उसके हिसाब से क्या इस्तिती बनती है इसके लिए अगले update के लिए मेरे साथ बने रहेगा मैं ले करके फिर आऊंगा अगले update और उमीद करता हूं कि high court का जो decision हो student के पक्ष में आए रद हो जाए exam और फिर से exam organize हो तो बस आज के लिए बस इतना ही यह आपके लिए आपके लिए information था तो मैं सच आप लोगों की शेयर कर दूँ आप लोग डिमाइंड कर रहे थे क्या इस्तिती है क्या हुआ क्या हुआ